लेकिन उस वक्त पे जो है मुझे एक हास्य का पात्र बनाया जाता था हमारे परधान मंत्री जी का बहुत बहुत नमन करती हूँ बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ सडक, सिक्षा और स्वस्थ्य ये तीन जो है वो मेन अजेंडा है मंडी से भाजपा उम्मिद्वार कंग्रा रनोत ने संसदी शेतर में एक सारजोनिक रेली को सम्भोधित किया उन्होंने कहा कि पिये मोदी आज मंडी आ रहे हैं उनका चरित्र, उनके द्वारा किये गए कार्रे, उनकी देश भक्ती, सभी देश के लिए एक आदर्श है उन्होंने परीचे भी दिया है महिलाओ के लिए कई योजनाई भी लागू की है इस बेटी को टिकर देकर महिलाओ के लिए 33 परतीशत आरक्षन का उनका संकल पहले ही लागू किया जा चुका है यह हिमाचल प्रदेश की महिलाओ के लिए बहुत बड़े सम्मान की बात है उन्होंने आगे क्या कुछ कहा? देखे ये वीडियो जब मैं मुंबई में गई तो मैंने इस बात का बहुत विरोध किया कि मैं अंग्रेजी नहीं बोल पाती थी तो मेरा मखौल उड़ता था यहां तक कि सेज यहां मंडियालियारी भाख हुई अहारी अगर हम हिंदी भी बोलते हैं तो एक बड़ी मीधी सी जो है एक लहजा आता है उस तक का जो है चंडीगड से लेकर जहां भी मैं जब जब गई तो एक ऐसा वक्त था वो वक्त अलग था आज वो वक्त नहीं है लेकिन उस वक्त पे जो है, मुझे एक हास्या का पात्र बनाया जाता था मेरी जबान का, मेरी अंग्रेजी ना बोलने का मेरे बहार से आने का, ना जाने कितने तरीके से कहां कहां किस-کिस के कौफी कॉच में मेरा मजाब उडाया जाता था और जिस बात का वहिशकार मैंने समस्त भारत के सामने किया लेकिन आज जब एक पहाड़ी बेटी को जब एक पहाड़ी बहन को जो है एक प्रत्याशी बनाकर एक भावी MP बनाकर एक भविश्य की नेत्री बनाकर जब विश्य की सबसे बड़ी पार्टी भारत्य जंता पार्टी विश्य के सबसे बड़े नेता नुरेंदर मोदी जी के मार्ग दर्शन में जब आपके सामने खड़ी होती है तो उसका जो गौरव है और उनका जो भैवव है वो एतिहासिक बन जाता है इसलिए मैं अपनी सारी मात्रशक्ती की तरफ से अपनी सारी हिमाचल की बेटियों की तरफ से अपनी सारी बेहनों की तरफ से जो है हमारे परधान मंत्री जी का बहुत बहुत नमन करती हूँ बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं आज हमारे लिए वो सौभाग्ये शाली दिन है जब परधान मंत्री जी जो है वो हमारा मार्ग दर्शन करेंगे परधान मंत्री जी के गुंगान करना तो यही बात है कि मानो हम सूरज को जो है दिपक दिखा रहे हैं दोस्तों मैं आपकी बेटी आपकी कंगना आपसे बस यही कहना चाहूंगी कि मैं भी मोदी जी की सेना में अब जुर चुकी हूँ उनके जो विकास का रत है जो विकास की और आधुनिकता की करांती उन्होंने समस्त विश्व में समस्त भारत में जो लाई है उसमें मैं भी उनकी जो है वो सेना में जुर चुकी हूँ उनका हिमाचल में जो है सडक, सिख्षा और स्वस्थ्य ये तीन जो है वो मेन अजेंडा है सडकों में अगर आप देखे तो एक क्रांती आई है हमारे जैरान जी ने जो है पांच हजार किलोमेटर की रोड बनाने का एक एतिहासिक जो है वो लैंडमार्क काम किया है और चाहे वो किर्पुर्मनाली हाईवे हो या जो जितनी भी जो है एक लाख करोड के बजट की जो है सडके जो है वो गटकरी जी ने अलोट की हो हर तरीके से जो है हिमाचल की कनेक्टिविटी पर हम मोदी जी के मार्ग दर्शन के अंतरगत काम करेंगे और जहां तक आधुनिक्ता की बात है कि हम कभी सोच सकते थे कि हमारे हिमाचल परुदेश में जो है वो ट्रिपल आईटी आई-आई-एम एम्ज जैसे बड़े बड़े संस्तान खुलेंगे हम कभी सोच नहीं सकते थे हमारे हिमाचल परुदेश में जो है चाहे वो مुफत अनाज हो चाहे वो आयुशमान हो हर स्कीम जो है जल जीवन मिशन क्योंकि मैं जिन जिन बधान सवाओं में जाती हूँ अभी ऐसे कुछ गाव है जहां पानी की भी दिक्कत है हर जो है वो स्कीम जो केंदर की जो है मैं आपकी बेटी आप तक पहुँचाऊंगी अवश्य ही ये हमारा सवभाग्य है और अधिकतर ये मेरा सवभाग्य है कि मुझे जब इस फिल्ड में आने का मौका मिला तो ऐसे यशश्वी नेता मुझे मिले जिनके मार्ट दर्शन में अवश्य ही मैं बहुत कुछ सीख पाऊंगी और आपके लिए बहुत कुछ कर पाऊंगी और दूसरा मेरा ये मानना है कि मेरी हिमाचिल की जो जनता है उन्होंने मुझे यहां बुलाया है उनके प्यार के ने उनके विश्वास ने और उनकी उम्मीदों ने जो है मुझे आज यहां पर खड़ा किया है तो दोस्तों जादा वक्त ना लेते हुए मैं आपको याश्वासन दिलाती हूँ कि मैं सदा ही आपके सेवा में आपके कामों में तत्पर रहूंगी और जितना मुझसे बन पड़ेगा मैं उससे जादा जो है वो आपके लिए काम करके दिखाऊंगी और दोस्तों आखरी में मैं यही कहना चाती हूँ कि आप सब जो है मुझे यहां तक लेके आए हैं तो अब आपको ही मुझे आगे भी लेके जाना है मैंने अपनी योग्यता के आधार पर चार बार जो है राष्ट पुरुसकार पाया है कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों ने ही मुझे राष्ट पुरुसकार दिये हैं अपने अपने वक्त में मैंने पदम श्री पाया है और अगर आप मुझे लोग सभा बेजेंगे तो अपने पहले ही साल में अगर मुझे सौभाग्य मिलेगा और अगर ऐसा जो है आप मुझे दिल्ली पहुँचाएंगे तो अवश्य मैं अपनी मंडी अपनी मातर भूमी का नाम जो है वो रोशन करूंगी और इसके साथ ही हम कुछ नारे करेंगे हम सब उत्सुतसा से जो है मुधी जी के आने का जो है इंतजार कर रहे है मुधी जी को जै श्री राम मुधी जी को जै श्री राम मुधी जी को जै श्री राम भारत मता की जै